Okay hello everyone so इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है कि हमें ये चार पॉइंट्स दे रखे हैं आपके, ये चार कोऑर्डिनेट्स हैं, इसको हमें ग्राफ के graph paper के ऊपर प्लॉट करना है। तो हम एक्चुअली जो है हम प्लॉटिंग का काम ऑलरेडी पहले कर चुके हैं, लेकिन हमने वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पे किया था। हमारे पास कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम था, हमने उस पर कुछ पॉइंट्स प्लॉट किए थे। अब हमें ये graph paper पे प्लॉट करना है ओके सो हम करेंगे क्या, सबसे पहले हम एक graph paper लेंगे ओके सो हमारे पास graph paper है। अब हमें करना क्या है कि हम graph paper पर ऐसे ही कोई पॉइंट प्लॉट नहीं कर पाएंगे, तो हमें करना होगा ये कि इसके ऊपर हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाना पड़ेगा। तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाने के लिए मैं हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि उस, उसके अंदर हमें पता है कि दो कोऑर्डिनेट एक्सिस होती हैं जो आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर होती हैं ओके। तो आपको वो दो कोऑर्डिनेट एक्सिस एक्सिस बनानी है जो आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, और उसमें से हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्सिस को एक्स एक्सिस बोलते हैं और वर्टिकल एक्सिस को वाई एक्सिस बोलते हैं। तो हम बनाएंगे कैसे, तो हम क्या लेंगे, graph paper लेंगे और उस graph paper में आपने देखा होगा कुछ डार्क लाइन डार्क लाइंस होती हैं और कुछ लाइट लाइंस होती हैं। तो आप जो एक्सिस बनाओगे वो डार्क लाइन के ऊपर बनाओगे ओके। सो अब किसी भी कोई भी सेंटर अप्रॉक्सीमेटली सेंटर के में बनाएंगे हम, तो कोई भी सेंटर लाइन लूँगा मैं डार्क और वहाँ पे मैं एक एक्सिस बना दूंगा। तो ये अब हमारी एक्सिस यहाँ पे बन गई है। सो इसको हम एक्सटेंड कर देते हैं। So this is your X axis okay. तो ये हमारी एक्स एक्सिस हो गई है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं सेम थिंग वाई एक्सिस के लिए भी करूँगा। वाई एक्सिस भी वाई एक्सिस के लिए भी मैं यहाँ सेंटर में कोई डार्क लाइन ढूंढूंगा और वर्टिकल लाइन एक बना दूंगा, वो आपकी वाई एक्सिस हो जाएगी। सो ये मैंने वाई एक्सिस भी यहाँ पे बना दिया है okay. So this is our Y axis. So now अब हम करेंगे क्या, अब हमने वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस बना दिए, तो हम यहाँ पे उस पर हम पहले पॉइंट्स मेंशन करेंगे। ऑल्सो हमें पता है कि जहाँ पर ये दोनों इंटरसेक्ट होते हैं वो हमारा ओरिजिन होता है। This is our point O, और मैं ओ को यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये पॉइंट ओ है हमारा, और और इसके कोऑर्डिनेट जो होते हैं ज़ीरो कॉमा ज़ीरो होते हैं okay. This is our origin, cool. So now अब क्या होगा, अब मुझे यहाँ पे नंबरिंग करनी होगी। अब जैसे यहाँ पे मुझे पता है कि राइट साइड में पॉजिटिव वैल्यूज आती हैं और ऊपर और ऊपर की तरफ पॉजिटिव आती हैं और लेफ्ट में और डाउन साइड में नेगेटिव होती हैं। अब मैं यहाँ पे पहले वैल्यू दे दूंगा, like this is one, this this is one, this will be two, three, four, five, six. In similar way इधर माइनस वन होगा क्योंकि इधर लेफ्ट साइड में नेगेटिव वैल्यूज होती है, minus two, minus three, minus four, minus five. And also here it will be Y axis में हम करेंगे अब, और वाई एक्सिस में ऊपर की तरफ पॉजिटिव होती हैं, तो this is one, this is two, this is three, four five six and similar fashion हम नीचे भी कर देंगे। इधर हो जाएगा आपका minus one minus two minus three minus four minus five so अब ये हमारा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम बन चुका है। ओके अब हमें यहाँ पे प्लॉटिंग करना है। सो, देखिए तो पहला पॉइंट हम लेते हैं। तो जो पहला पॉइंट हमारा है वो आपका पहला पॉइंट हमारा है three comma four okay so ये थ्री कॉमा फोर हमें प्लॉट करना है। अब देखिए अब ये थ्री कॉमा फोर है तो मैं कैसे प्लॉट करूँगा? पहले मैं देखूँगा इसका एक्स कोऑर्डिनेट तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है this one so this is x coordinate so x coordinate इसका कितना है? थ्री है ओके इसका एक्स कोऑर्डिनेट थ्री है तो और ये पॉजिटिव है। This is positive three so positive अगर है ये एक्स कोऑर्डिनेट तो ये ओरिजिन के, मुझे पता है कि ओरिजिन के राइट में होगा। इसका मतलब है this is right to origin ये पॉजिटिव है, इसलिए ओरिजिन के राइट में है और तीन मैग्नीट्यूड राइट में है। तो पॉजिटिव है तो मुझे राइट डायरेक्शन में मूव करना है ओरिजिन से और इसका मैग्नीट्यूड देखूँगा मैं थ्री तो कितना मूव करना है? थ्री यूनिट तो मैं ओरिजिन से स्टार्ट होऊँगा। यहाँ पे पहले मैं वन पे पहुँचूँगा। पहले यहाँ वन पे पहुँचूँगा, फिर टू पे पहुँचूँगा, फिर यहाँ थ्री पे पहुँच कर रुक जाऊँगा क्योंकि मुझे थ्री मैग्नीट्यूड ही मूव करना था। तो अब मैं थ्री पे पहुँच चुका हूँ। तो जब मैं थ्री पे पहुँच चुका हूँ तो यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन में ड्रॉ कर दूँगा जो थ्री से पास होगी और एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी ओके सो मैं एक, एक परपेंडिकुलर लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दूँगा। तो ये मैंने वर्टिकल लाइन यहाँ पे थ्री से पास होती है एक वर्टिकल लाइन मैंने ड्रॉ कर दी यहाँ पे। ओके सो now अब मैं वाई एक्सिस पे जाऊँगा। तो वाई एक्सिस पे जाने के पहले मैं देखूँगा इसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है। वाई कोऑर्डिनेट इसका है फोर ओके सो इसका वाई कोऑर्डिनेट आपका है फोर और दिस इज़ ऑल्सो पॉजिटिव तो मुझे पता है कि जब जब ये पॉजिटिव होता है वाई वाई कोऑर्डिनेट तो मुझे अप डायरेक्शन में मूव करना होता है फ्रॉम ओरिजिन तो मैं ओरिजिन से ऊपर की तरफ़ मूव करूँगा और आपकी कितना यूनिट मूव करना है मुझे इसके मैग्नीट्यूड के बराबर जो कि फोर है। तो मैं यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट होऊँगा, फिर वन पे पहुँचूँगा, फिर two then three then four मैं फोर पे आके रुक जाऊँगा क्योंकि मुझे पता है कि चार यूनिट कंप्लीट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचूँगा जो फोर से पास होगी और जो वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी। तो ये आपकी वर्टिकल लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन खींच गई यहाँ से फोर से पास होने वाली। तो हम यहाँ पे देखेंगे ये दोनों जो लाइन मिलेंगी, मुझे दो वर्टिकल लाइन जो मिलेंगी, ये जहाँ पे इंटरसेक्ट होंगी, वही वो पॉइंट आपका होगा थ्री कॉमा फोर क्योंकि ये पॉइंट आपका क्या था? थ्री कॉमा फोर था ओके सो ये पॉइंट मेरा है थ्री कॉमा फोर अब मैं अब उसके बाद ऐसा होने के बाद मैं ये एक्सेस डिलीट कर दूँगा क्योंकि ये टेम्प्रेरी एक्सेस थी जिस इसकी मदद से मुझे पॉइंट मिला है। तो ये जो पॉइंट है आपका, ये होगा three comma four so in similar fashion I can plot all other points also जैसे कि जो सेकंड पॉइंट है आपका वो है minus two comma three so second point is Second point is minus two comma three okay so यहाँ पर हम पहले इसका एक्स कोऑर्डिनेट देखेंगे। इसका एक्स कोऑर्डिनेट आप देख सकते हैं माइनस टू है। सो, इसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस टू है इसका साइन नेगेटिव है और इसका मैग्नीट्यूड जो है दो है। तो नेगेटिव का मतलब ये हुआ कि हम राइट लेफ़्ट में मूव करेंगे ओरिजिन से। लेफ़्ट में हम दो यूनिट जब मूव करेंगे तो हम इस पॉइंट पर पहुँचेंगे। इस पॉइंट पर पहुँचेंगे। अब यहाँ पे हम एक वर्टिकल लाइन बना देंगे जो माइनस टू से पास होगी और इस एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी। सो ये वर्टिकल लाइन मेरी यहाँ पर बन गई है। अब मैं इसके वाई कोऑर्डिनेट पर आऊँगा। इसका वाई कोऑर्डिनेट आपका थ्री है। इस थ्री को हम देख सकते हो कि इसका साइन पॉजिटिव है और इसका मैग्नीट्यूड थ्री है। तो पॉजिटिव का मतलब वाई एक्सिस पर अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब मैं अप अप डायरेक्शन में मूव करूँगा। अप डायरेक्शन मूव करूँगा और तीन मैग्नीट्यूड मूव करूँगा। तो अब मैं ऊपर की तरफ़ जाऊँगा और ऊपर की तरफ़ जाऊँगा और जाऊँगा तीन यूनिट मूव करूँगा तो मैं यहाँ पहुँचूँगा और इस पॉइंट पे आके मैं रुक जाऊँगा क्योंकि तीन यूनिट मैंने मूव कर लिया। अब मैं इस तीन से पास होने वाली एक लाइन खींचूँगा हॉरिजॉन्टल जो तीन से पास होगी और इस वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी। सो तो ये देखिए, ये मैंने लाइन यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी है यहाँ पे। तो अब मैं देखूँगा कि ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट कहाँ पर होती हैं। देखिए दोनों इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट होती हैं। इसका मतलब ये जो पॉइंट है आपका this point is minus two comma three so अब मैं ऐसा होने के बाद मुझे अब इन लाइंस की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे पॉइंट मिल चुका है, इनको मैं डिलीट कर दूँगा और ये अपना पॉइंट हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पर लिख दूँगा, ये पॉइंट जो भी इसका एड्रेस है वो है minus two comma three so मैंने माइनस टू कॉमा थ्री भी इस ग्राफ पे प्लॉट कर दिया। अब अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है आपका थर्ड वाला this is minus four comma minus three so जब इस थर्ड पॉइंट पे जब पहुँचेंगे आप तो आपका थर्ड पॉइंट है minus four comma minus three so इसको भी सेम तरीके से पहले हम इसका एक्स ये देखेंगे एक्स कोऑर्डिनेट और उसका साइन देखेंगे उसका मैग्नीट्यूड देखेंगे। सो, अब मैं इसका साइन देखूँगा तो ये नेगेटिव है और इसका मैग्नीट्यूड है फोर ओके सो मैं नेगेटिव है एक्स एक्सिस में इसका मतलब मैं लेफ़्ट डायरेक्शन में मूव करूँगा ओरिजिन से और चार यूनिट मूव करूँगा। तो मूव करूँगा जब मैं ऐसे चार यूनिट तो मैं इस पॉइंट पे पहुँच जाऊँगा। अब मैं यहाँ से एक पास होने वाली माइनस फोर से पास होने वाली एक लाइन खींच दूँगा जो इस वाई एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी। सो ये वर्टिकल लाइन मुझे मिल गई है। अब मैं इसके वाई कोऑर्डिनेट को देखूँगा वाई सो इसका जो वाई कोऑर्डिनेट है वो आपका नेगेटिव है और उसका मैग्नीट्यूड थ्री है। सो, अब मैं नेगेटिव है इसका मतलब मैं ओरिजिन से नीचे की तरफ़ मूव करूँगा तीन यूनिट मूव करूँगा। जब मैं तीन यूनिट मूव करके नीचे मूव करूँगा तो मैं इस पॉइंट पे पहुँच जाऊँगा। तो अब मुझे इस पॉइंट पे एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी होगी जो वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर है और माइनस थ्री से पास होती है। तो ये मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी है। तो अब देखिए ये दोनों लाइन इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रही है तो ये वाला पॉइंट मुझे मिल चुका है, यानी this is the point which is minus four comma minus three so अब मुझे इन वर्टिकल लाइन्स की ज़रूरत नहीं है तो मैं इनको हटा दूँगा और ये पॉइंट रह जाएगा। ये पॉइंट आपका हो गया है this is the point minus four comma minus three सही है? अब आता है आपका लास्ट पॉइंट सो आपका लास्ट पॉइंट है three comma minus three so three comma minus three आपका लास्ट पॉइंट है। सो, अब आप इसके एक्स कोऑर्डिनेट को देखेंगे। इसका एक्स कोऑर्डिनेट देखेंगे अब आप तो ये आपको पॉजिटिव दिखेगा और तीन मैग्नीट्यूड दिखेगा इसका।
सो तीन पॉजिटिव दिख रहा है, इसका मतलब हमें ओरिजिन से राइट मूव करना है एक्स एक्स एक्सिस पे तीन यूनिट मूव करना है। तो जब मैं तीन यूनिट मूव करूँगा राइट में तो मैं यहाँ पहुँच जाऊँगा। तो मुझे यहाँ पे एक वर्टिक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी है, तीन से पास होती हुई और एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर। ओके सो मुझे ये लाइन मिल गई है। अब मैं इसके वाई कोऑर्डिनेट को देखूँगा। वाई कोऑर्डिनेट इसका है नेगेटिव और उसका मैग्नीट्यूड है थ्री। सो नेगेटिव है इसका मतलब मैं ओरिजिन से नीचे की तरफ मूव करूँगा और मैग्नीट्यूड तीन है यानी तीन यूनिट मूव करूँगा तो मैं इस पॉइंट पर पहुँच जाऊँगा। तो अब यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन माइनस तीन से पास होती हुई जो वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर होगी ड्रॉ करनी पड़ेगी। सो ये मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दी। अब देखिए ये दोनों लाइन कहाँ पर इंटरसेक्ट करती हैं। देखिए ये लाइन यहाँ पर इंटरसेक्ट करती है। सो ये हमारा रिक्वायर्ड पॉइंट है। This is the point three comma minus three. अब मुझे वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर डिलीट करनी है यहाँ से। And this point this point which I just draw, so this this point is three comma minus three. So this point will be three comma minus three. So मैंने चारों पॉइंट यहाँ पर प्लॉट कर दिए हैं ग्राफ में। So this is how you do it. मैंने फिर आपको कभी भी आपको कोई पॉइंट आपको ग्राफ पे प्लॉट करना है तो पहले graph paper लेंगे, कोऑर्डिनेट एक्सिस पे बनाएंगे और फिर इस तरीके से जैसे मैंने आपको बताया स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से आप प्लॉट कर देंगे। Thank you.